एक कक्ष में संचालित पूरा प्राइमरी स्कूल, सिमरिया प्राथमिक स्कूल का भवन हुआ जर्जर। आंगनबाड़ी केंद्र में संचालित हो रहा प्राइमरी स्कूल, जर्जर है पाठशाला, नए भवन की मांग। मध्य प्रदेश के सिवनी के जैतपुर संकुल के ग्राम सिमरिया का प्राथमिक स्कूल का भवन पूरी तरह जर्जर हो चुका है। भवन जर्जर होने से पिछले दो सालों से स्कूल का भवन जर्जर हो जाने के बाद नजदीक के आंगनबाड़ी केंद्र में प्राइमरी स्कूल संचालित हो रहा है। आंगनबाड़ी भवन में आंगनबाड़ी और पहली से पांचवीं तक की कक्षाएँ एक साथ संचालित हो रही हैं। एक कमरे में स्कूल संचालित होने से बच्चों को परेशानियों को सामना करना पड़ रहा है। बारिश में यह समस्या और भी बढ़ जाती है, लेकिन इस और शिक्षा विभाग ध्यान नहीं दे रहा है। स्कूल के नवीन भवन निर्माण के लिए स्कूल के शिक्षक कई बार शिक्षा विभाग को अवगत करा चुके हैं, लेकिन अब किसी प्रकार की सुनवाई नहीं हुई है। वहीं बच्चों के परिजन नए भवन बनाने की मांग शिक्षा विभाग से कर रहे हैं।
सियाराम बरमैया। मांग यही है शासन से कि यहाँ पर जो आंगनबाड़ी का स्कूल है, दस बाई बारह का कमरा है, वहाँ पर प्राइमरी और दोनों कक्षा एक साथ लगती है। तो बच्चे लोग हमको बताते हैं कि हमारी पढ़ाई नहीं हो पाती और बहुत डिस्टर्ब होता है, शोरगुल होता है। छोटे बच्चे निश्चित ही कि हल्ला करेंगे। अब उनको इस वजह से शिक्षक पढ़ा नहीं पाते और पढ़ाते भी हैं तो उनको समझ में नहीं आ पाता। इस कारण उनका भविष्य बहुत खतरे में है और यहाँ की जो स्थिति है बहुत जर्जर है। हम पिछले साल से इसकी शिकायत करे थे और दिए थे और फिर भी कोई सुनवाई नहीं है। इसलिए यहाँ पर बहुत दिक्कत होती है और बच्चों का भविष्य बहुत खराब चल रहा है, पढ़ाई नहीं हो पा रही है।